Strange Ne Endgame में टोनी को फिंगर Kyo Dikhaya? तो कई लोग ये मानते हैं कि इनडायरेक्टली स्ट्रेंज ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि 14 मिलियन पॉसिबिलिटी में से यही एक पॉसिबिलिटी है जिसमें थैनोस नहीं बल्कि एवेंजर जीतती है। लेकिन ये थ्योरी बिल्कुल गलत है। अगर आप सभी ने स्ट्रेंज की बात को अच्छे से सुना है तो उसने क्या कहा था कि आगे जो होने वाला है अगर मैं आपको वो बता दूं तो जो मैंने बताया है वो कभी होगा ही नहीं। इसीलिए ये थ्योरी बिल्कुल गलत है। अगर आप सभी को मैं अपनी थ्योरी एक्सप्लेन करूँ, जब टोनी टाइम ट्रेवल करके पास्ट में जाता है तो वहाँ पे टोनी अपने फादर से भी मिलता है एंड जब दोनों हैंड शेक करते हैं तो टोनी अपने फादर की एक ही फिंगर को पकड़ता है। तो हार्वर्ड टोनी को ये कहते हैं कि इसको शेक करो ना कि अपनी ओर खींचो। एंड यही मोमेंट स्ट्रेंज टोनी को याद दिलाता है कि गॉन्टलेट को खींचो मत बल्कि उसके स्टोन को हिलाओ। और हर बार एवेंजर यही गलती कर रही थी कि वो बार बार गॉन्टलेट को खींच रहे थे, इसी वजह से वो 14 मिलियंस बार हारे थे। एंड इस थ्योरी से टाइम स्टोन का भी रूल ब्रेक नहीं हुआ। उसने बस टोनी को उसके फादर के साथ बीते हुए पलों को याद दिलाया एंड टोनी को एक सेकंड में समझ आ गया कि गॉन्टलेट को अपनी ओर खींचना नहीं है बल्कि स्टोन्स को अपनी जगह से हिलाना है।